So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Truecaller जब आप अपने वीवो के डिवाइस में इंस्टॉल करते हैं बट आपको पेंडिंग का इशू आता है, पेंडिंग के आगे प्रोसेसिंग नहीं होती, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। जैसे कि आप हमारे स्क्रीन में देख पा रहे हैं कि हम ऑलरेडी इस ऐप को यूज़ कर रहे हैं, हमें कोई भी इशू यहाँ पे नहीं आ रहा है, ठीक है, बट आपको प्रॉब्लम आती है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना होगा आपके वीवो डिवाइस के सेटिंग्स पे, देन आपको क्लिक करना है ऐप्स पे, ठीक है, सी आल पे क्लिक करिए, देन यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग सर्च करिएगा प्ले, ठीक है। तो आपको दो ऑप्शन शो करेंगे, Google Play services and Google Play Store, इन दोनों पे आपको क्लिक करना होगा। देन आप इनके स्टोरेज पे क्लिक करें, सिंपल आप इन दोनों का ही डाटा क्लीन करें, ठीक है। बैक आइए, देन आपको सो सिस्टम ऐप्स पे क्लिक करना है, सर्च बार पे क्लिक करें, यहाँ पे आपको सर्च करना होगा डाउनलोड, तो आपको डाउनलोड मैनेजर शो करेगा, इस पर क्लिक करिए। देन आप इसके स्टोरेज पे क्लिक करिए, सिंपल आप इसका भी डाटा क्लीन करें, ठीक है। तो मैं आपको फिर से रिपीट करूँगा, गूगल प्ले सर्विसेज और Google Play Store and download manager, इन तीनों का ही आपको डाटा क्लीन करना है। देन आपको अपने डिवाइस को रीस्टार्ट करना है। अब आप लोग Truecaller ऐप को इंस्टॉल करने का प्रयास करें। पहले जो आपको प्रॉब्लम आ रही थी अब वो आपको प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.